हेलो दोस्तों, UPSC हिंदी के ऑनलाइन स्टडी प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। इस क्लास के माध्यम से हम यूपी ro ARO जो 2016 में प्री एग्ज़ाम हुआ था उसके प्रश्नों को डिस्कस कर रहे हैं। देखेंगे UPSC हिंदी द्वारा जो है ro aro के लिए बैच स्टार्ट किया गया है और जिसकी फ़ीस रखी गई है पाँच सौ रुपये। देखेंगे इसमें जो है कि कुल 120 घंटे की क्लासेज होंगी और इसमें जो है GS, current affair, general Hindi ये तीनों चीज़ें इंक्लूड होंगी। अगर इससे संबंधित किसी को भी कोई जानकारी लेनी है तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं nine five one nine seven eight zero zero seven eight. आप इस पर कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। इसके पहले एक और क्लास इसकी हो चुकी है। आज की क्लास में हम आगे के प्रश्नों को यहाँ डिस्कस करेंगे। तो आज का अगला प्रश्न जो है देख लेते हैं। आज का अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन ए है कि भारत में वन क्षेत्र का ह्रास भारत के जनांकिकीय संक्रमण से प्रत्यक्षतः संबंधित रहा है और कारण आर है कि वन क्षेत्र एवं जनसंख्या वृद्धि में प्रायः नकारात्मक संबंध होता है। प्रश्न कह रहा है कि नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। इसमें ए विकल्प जो दिया गया है, ए तथा आर दोनों सही हैं तथा आर ए की सही व्याख्या है। बी है ए तथा आर दोनों सही हैं किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सी कह रहा है कि ए सही है किंतु आर गलत है और डी है कि ए गलत है किंतु आर सही है। तो देख लेंगे इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि ए तथा आर दोनों सही हैं तथा आर ए की सही व्याख्या है। इसको हम यहाँ देख लेंगे। देखेंगे कि वन क्षेत्र एवं जनसंख्या वृद्धि में प्रायः नकारात्मक संबंध होता है और भारत में वन क्षेत्र का ह्रास भारत के जनांकिकीय संक्रमण से प्रत्यक्षतः संबंधित रहा है। अतः देखेंगे कि प्रश्नगत कथन और कारण दोनों सत्य हैं और कारण आर जो है कथन ए की सही व्याख्या है और इस कारण जी जो इसका ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बावन के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा वन का संवर्ग नहीं है। देखेंगे इसमें ऑप्शन, तो ऑप्शन ए है राष्ट्रीय वन, ऑप्शन बी है राष्ट्रीय उद्यान, ऑप्शन सी है संरक्षित वन और ऑप्शन डी है ग्राम वन। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि राष्ट्रीय उद्यान। देख लेंगे यहाँ, देखेंगे कि उन्नीस सौ बावन की राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार वनों को चार रूपों में वर्गीकृत किया गया है। पहला है संरक्षित वन, राष्ट्रीय वन, ग्राम वन एवं वृक्ष भूमि। इस प्रकार जो है कि राष्ट्रीय उद्यान जो है वो वन का संवर्ग नहीं है। देखेंगे टोबैगो में स्थित और वर्ष 1776 में स्थापित टोबैगो मुख्य पहाड़ी वन जो है, वन पहाड़ मुख्य पहाड़ी वन संरक्षित क्षेत्र विश्व का पहला प्रथम राष्ट्रीय उद्यान माना जाता है। टोबैगो को देख लेंगे तो ये क, क, जो है कि कैरेबियन द्वीप में स्थित है। टोबैगो जो है कि कैरेबियन द्वीप में स्थित है वेनेजुएला के निकट में। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि कोयला मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार एक चार दो हज़ार चौदह को निम्नलिखित राज्यों के प्रमाणित कोयला भंडार की दृष्टि से सही अवरोही क्रम में है। और देखेंगे इसमें ए छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड और मध्य प्रदेश, बी है उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और झारखंड, सी है झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और मध्य प्रदेश, और डी है झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश। तो इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि जो है कि झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश। यानी कोयला मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार एक चार दो हज़ार चौदह को जो है प्रमाणित कोयला भंडार की दृष्टि से ये राज्य अवरोही क्रम में व्यवस्थित हैं। यहाँ देख लेंगे, देखेंगे 2019 में जो कोयला भंडार था उसको देख लेंगे तो इसमें है कि झारखंड जो है पहले स्थान पर, द्वितीय स्थान पर उड़ीसा, उसके बाद छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल और मध्य प्रदेश। अब उसके बाद जो है कि अब हम 2020 में देख लेंगे तो 2020 में जो है कोयला भंडार मिनरल बुक 2020 के अनुसार अगर देखें तो ये राज्य भी क्रमशः इसी प्रकार होंगे, यानी कि झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल और मध्य प्रदेश। तो 2019 में भी कोयला भंडार जो है कि राज्यों का क्रम यही होगा तथा 2020 की मिनरल बुक के अनुसार भी राज्यों का क्रम भी सेम इसी प्रकार रखा गया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और इसमें हम कथन देखेंगे। कथन ए है, प्राकृतिक संसाधन वे होते हैं जो किसी क्षेत्र में स्थित हैं तथा भविष्य में भी प्रयोग में लाए जा सकते हैं। और इसका कारण दिया गया है कि किसी वास्तविक प्राकृतिक संसाधन का विकास प्रौद्योगिकी एवं उत्पादन लागत पर निर्भर होता है। प्रश्न कह रहा है कि नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। ए है, ए तथा आर दोनों सही हैं तथा आर ए की सही व्याख्या है। बी है, ए तथा आर दोनों सही हैं किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सी है, ए सही है किंतु आर गलत है, और डी है, ए गलत है किंतु आर सही है। देखेंगे इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी ए तथा आर दोनों सही हैं किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है। इसको हम देख लेंगे। यहाँ देखेंगे कि प्राकृतिक संसाधन वे संसाधन होते हैं जो किसी क्षेत्र में स्थित हैं तथा भविष्य में भी प्रयोग में लाए जा सकते हैं। इस प्रकार हम देखेंगे पहला जो कथन है उसमें ये बिल्कुल सही है।
यहाँ इसको देख लेंगे, इसमें जो पहला कथन है ये बिल्कुल सही है। और देखेंगे कि किसी वास्तविक प्राकृतिक संसाधन का विकास प्रौद्योगिकी एवं उत्पादन लागत पर निर्भर होता है। इस प्रकार प्रश्नगत कथन और कारण दोनों सत्य हैं, किंतु जो कथन है वो कारण की सही व्याख्या प्रस्तुत नहीं कर रहा है, क्योंकि अगर देखें प्राकृतिक संसाधन को तो ये वास्तविक, संभाव्य और आरक्षित आदि प्रकार के होते हैं। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या नहीं है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि ऊर्जा उत्पादन के निम्नलिखित साधनों पर विचार करें और इसमें हम देखेंगे पहला है जल, उसके बाद है प्राकृतिक गैस, तीसरा है नाभिकीय और डी है चौथा है डीजल। देखेंगे इन्हें भारत में ऊर्जा उत्पादन की कुल प्रतिष्ठापित क्षमता में उनके प्रतिशतांश 30 दिसंबर 2016 के अनुसार अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। अवरोही यानी कि घटते क्रम में जो है इनको व्यवस्थित करना है। तो देख लेंगे इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी एक, दो, तीन और चार। इसको यहाँ देख लेंगे। आ, देखेंगे कि भारत में ऊर्जा उत्पादन के कुल प्रतिष्ठापित क्षमता में उनके प्रतिशतांश 30 दिसंबर 2016 के अनुसार अवरोही क्रम में जो है इस प्रकार दिए गए हैं। देखेंगे जल जल विद्युत सबसे पहले बारह दशमलव चार प्रतिशत, उसके बाद जो है कि गैस यानी कि छः दशमलव नौ प्रतिशत, उसके बाद है नाभिकीय एक दशमलव नौ प्रतिशत और लास्ट में है डीजल शून्य दशमलव एक प्रतिशत। तो इस प्रकार देखेंगे इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि एक, दो, तीन और चार। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन जैविक संसाधन नहीं है, और इसमें हम ऑप्शन देख लेंगे। ऑप्शन ए है शुद्ध जल, ऑप्शन बी है कोयला, ऑप्शन सी है पेट्रोलियम और ऑप्शन डी है मछली। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि शुद्ध जल। देखेंगे इसमें जो शुद्ध जल है वो जैविक संसाधन नहीं है। यहाँ समझ लेंगे जैविक संसाधन को। देखेंगे पेट्रोलियम, कोयला और मछली जो है वो जैविक संसाधन कहे जाते हैं, क्योंकि ये किसी जीव या जैविक पदार्थ से प्राप्त किए जाते हैं, जबकि शुद्ध जल जो है वो जैविक संसाधन नहीं होता है। देखेंगे जैविक संसाधन जीवमंडल से प्राप्त किए जाते हैं, जैसे वन तथा पशु एवं उनसे प्राप्त होने वाले पदार्थ, जीवाश्म ईंधन जैसे कोयला एवं पेट्रोलियम इसी वर्ग में शामिल किए जाते हैं, क्योंकि ये विघटित जैविक पदार्थों से बनते हैं और शुद्ध जल जो है वो जैविक संसाधन नहीं है। तो इस प्रकार देख लेंगे इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है कि स्ट्रेट लाइट होता है और इसमें हम ऑप्शन देख लेंगे। ऑप्शन ए है समताप मंडल का सबसे ऊपरी बैंड, बी है समताप मंडल का सबसे निचला बैंड, सी है अधिक ऊंचाई पर समताप मंडल में स्थापित वायुपोत और डी है शनि का प्राकृतिक उपग्रह। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। यानी स्ट्रेट लाइट जो होता है वो अधिक ऊंचाई पर समताप मंडल में स्थापित वायुपोत होता है और इसका ऑप्शन नंबर सी जो है सही हो जाएगा। देख लेंगे यहाँ, देखेंगे स्ट्रेट लाइट मूलतः अधिक ऊंचाई पर समताप मंडल में स्थापित वायुपोत होता है जो संचार सिग्नलों को प्रसा, प्रसारित करने हेतु एक स्थायी प्लेटफॉर्म के रूप में कार्य करता है। अब हम एक एक करके जो है कि वायुमंडल की परतों को यहाँ समझ लेंगे। वायुमंडल में जो है कि कुल पांच परतें पाई जाती हैं। पहला उसमें से हो जाएगा क्षोभ मंडल, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, ताप मंडल और उसके बाद बहिर्मंडल। ये वायुमंडल की जो है कि पांच परतें हो गई। एक एक करके इसको समझ लेते हैं। सबसे पहले हम क्षोभ मंडल को देखेंगे तो क्षोभ मंडल जो है वो वायुमंडल की सबसे निचली परत है और सारी वायुमंडलीय घटनाएं जो होती हैं इसमें घटित होती हैं। क्षोभ मंडल में जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे, ऊपर जाने पर प्रति एक सौ पैंसठ मीटर पर जो है एक डिग्री तापमान में गिरावट आ जाती है। दूसरा हम समताप मंडल को देख लेते हैं तो समताप मंडल जो है ये पृथ्वी की सतह से जो है कि 20 किलोमीटर की ऊंचाई तक फैला हुआ है और मौसम संबंधी घटना इसमें नहीं होती है। वायुयान, वायुयान उड़ाने की आदर्श दशा समताप मंडल में ही पाई जाती है। देखेंगे समताप मंडल की एक और विशेषता, सबसे बड़ी विशेषता इसमें यह है कि इसमें ओजोन परत पाई जाती है। समताप मंडल में ही ओजोन परत पाई जाती है जो सूर्य के प्रकाश से आने वाली पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है। तीसरा हम देख लेंगे मध्यमंडल को। तो समताप मंडल के ठीक ऊपर जो है 60 किलोमीटर की ऊंचाई तक देखेंगे आ, तो जो है कि ये फैल ये परत फैली होती है और अंतरिक्ष में प्रवेश करने वाले उल्का जो अंतरिक्ष में प्रवेश करते हैं वो इस परत में आने पर जो है नष्ट हो जाते हैं या फिर जल जाते हैं। अगला हम देख लेंगे तापमंडल या फिर आयन मंडल। तो यह जो है कि साठ किलोमीटर से 640 किलोमीटर तक फैला हुआ है और संचार उपग्रह जो है इसी में अवस्थित रहते हैं। जो भी संचार उपग्रह लगाए जाते हैं वो तापमंडल या फिर आयन मंडल में लगाए जाते हैं। सब अगला है बहिर्मंडल, तो 640 किलोमीटर से ऊपर जो भी है वो सभी जो है बहिर्मंडल के अंतर्गत आता है और इसमें जो है कि हाइड्रोजन हीलियम नामक गैस पाई जाती है। तो इस प्रकार देख लेंगे ये पांच परतें जो है वायुमंडल की, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, ताप मंडल या फिर आयन मंडल और पांचवा है बहिर्मंडल। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि नीली नील यानी कि ब्लू नाइल नदी जो है निम्नलिखित में से किस झील से निकलती है? और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन है विक्टोरिया झील, ऑप्शन बी है ताना झील, ऑप्शन सी है एडवर्ड झील और ऑप्शन डी है एल्बर्ट झील। और इसमें जो ऑप्शन आ, सही हो जाएगा option number option number B इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि ताना झील। यहाँ देख लेंगे, देखेंगे नीली नील नदी जो है अफ्रीकी देश इथोपिया में अवस्थित ताना झील से निकलती है। नीली नीली नदी इथोपिया की जो है कि सबसे लंबी नदी है और आगे चलकर ये खार्तूम सूडान में सफ़ेद नील से मिलकर जो है कि नील नदी के रूप में आगे बढ़ती है। यानी हम इसमें देख लेंगे नीली नील नदी तथा आगे जो है कि सफ़ेद नील नदी बनके सफ़ेद नील नदी मर के जो है कि नील नदी के रूप में आगे बढ़ जाती है। देखेंगे नील नदी जो है अफ्रीका महाद्वीप की सबसे लंबी नदी है तथा मिस्र को जो है कि नील नदी का वरदान कहा जाता है। इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि नीली नील या फिर ब्लू नाइल नदी जो है निम्नलिखित में से किस झील से निकलती है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित सागरों का पश्चिम से पूर्व सही क्रम है। देखेंगे ये जो है कि सागरों को पश्चिम से पूर्व जो है कि सही क्रम में इनको लगाना है और इसमें ए है काला सागर, भूमध्य सागर, कैस्पियन सागर और अरब सागर। बी है कैस्पियन सागर, भूमध्य सागर, काला सागर और अरब सागर। सी है भूमध्य सागर, काला सागर, कैस्पियन सागर और अरब सागर। और डी है काला सागर, भूमध्य सागर, अरब सागर और कैस्पियन सागर। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि सबसे पहले है भूमध्य सागर, उसके बाद है काला सागर, उसके बाद है कैस्पियन सागर और उसके बाद है अरब सागर। अब इसको यहाँ हम देख लेंगे एक एक करके। आ, देखेंगे पश्चिम से पूर्व क्रम इसका देख लेंगे, भूमध्य सागर, काला सागर, कैस्पियन सागर और अरब सागर। सबसे पहले हम भूमध्य सागर को देख लेते हैं। तो यूरोप एवं अफ्रीका के मध्य अवस्थित है। यह सागर उत्तरी अफ्रीका, यूरोप, अनाटोलिया तथा मध्य पूर्व के बीच स्थित है। उसके बाद हम काला सागर को देखेंगे।
तो यूरोप एवं पश्चिम एशिया के मध्य यह सागर यूक्रेन, रोमानिया, बुल्गारिया, तुर्की, जॉर्जिया और रूस से घिरा हुआ है। तो देखेंगे इसकी सीमा से लगे देशों को भी हम याद रखेंगे। यह एक महाद्वीपीय समुद्र है। तीसरा हम देख लेते हैं इसमें कैस्पियन सागर को। तो ईरान और रूस के मध्य ये अवस्थित है और कैस्पियन की जो तटरेखा है वो अजरबैजान, ईरान, कजाकिस्तान, रूस और तुर्कमेनिस्तान इनके द्वारा लगती है। देखेंगे कैस्पियन सागर तो ये खारे पानी की सबसे बड़ी झील है। अब हम अरब सागर को देख लेंगे। तो अरब सागर जो है वो रूस में अवस्थित है, रूस में अवस्थित है और इस सागर से जुड़े हुए देश जो है कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान है और इन देशों को देखें तो ये मध्य एशिया में स्थित हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि सूची को, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के अंत में दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। आ, देखेंगे इसमें सूची एक को अगर हम, तो इसमें जो है कि एक तरफ जो है नदियों के नाम लिखे हुए हैं और सूची दो में जो है कि कहाँ प्रवाहित होती हैं या फिर कहाँ ये अपना मुहाना बनाती हैं वहाँ उस स्थानों के नाम लिखे हुए हैं और इसमें जो है कि इनको मिलाना है। तो इसमें देख लेंगे कि सबसे पहले इसमें से कौन सा विकल्प इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब एक एक करके हम इसको देख लेते हैं। आ, सबसे पहले हम देखेंगे लीना नदी को। तो लीना नदी जो है वो आर्कटिक सागर में मुहाना बनाती है। उसी प्रकार आ, देख लेंगे बी है इसमें आमूर नदी। तो आमूर नदी जो है कि प्रशांत महासागर में प्रवाहित हो जाती है। टिग्रिस को देखेंगे, सी टिग्रिस को, तो यह जो है कि फारस की खाड़ी में यह नदी प्रवाहित हो जाती है। और चौथा हम माही नदी को देख लेंगे तो यह जो है अरब सागर में प्रवाहित होती है। यहाँ इसको देख सकते हैं। देखेंगे सही सुमेलित विकल्प इस प्रकार है। तो सूची एक और सूची दो, और इसमें है जो लीना नदी जो है जो कि रूस में है वो आर्कटिक सागर में प्रवाहित होती है। आमूर नदी देखेंगे रूस और चीन आ, की सीमा पर ये बहती है और यह जो है कि प्रशांत महासागर में प्रवाहित हो जाती है। सी है टिग्रिस, आ, यह जो है कि तुर्की, सीरिया और इराक में बहती है, ये फारस की खाड़ी में प्रवाहित हो जाती है। और माही नदी को देख लें तो मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात में बहती है भारत में, और यह जो है कि अरब सागर में प्रवाहित हो जाती है। इसलिए इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला है करीबा बांध निर्मित है और इसमें हम ऑप्शन देख लेंगे। ऑप्शन ए है काफ्यू नदी पर, ऑप्शन बी है जाम्बेजी नदी पर, सी है चाम्बेशी नदी पर और डी है काबोम्पो नदी पर। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि जो करीबा बांध बना हुआ है वो जाम्बेजी नदी पर बना हुआ है। देख लेंगे यहाँ, देखेंगे करीबा बांध जाम्बेजी नदी पर अवस्थित है और इसी के समीप जो है कि करीबा झील भी स्थित है। देखेंगे अफ्रीकी महाद्वीप के प्रमुख बांधों को, तो कुछ बांध इसमें देख लेंगे। सबसे पहले हम आसवान बांध को देखते हैं। तो मिस्र में नील नदी पर यह अवस्थित है और यह अफ्रीका महाद्वीप का सबसे ऊंचा बांध है। तो ये आसवान बांध जो है ये महत्वपूर्ण है। दूसरा हम कैंजी बांध को देख लेंगे तो ये नाइजर नदी पर अवस्थित है। उसके बाद हम अफ्रीका में उस स्थित सेन्नार बांध को देखेंगे तो ये नीली नील नदी पर अवस्थित है। और उल्लेखनीय है कि जाम्बेजी नदी पर जाम्बिया और जिम्बाब्वे के बीच जो है कि प्राकृतिक सीमा बनाती है। जो जाम्बेजी नदी है वो जाम्बिया और जिम्बाब्वे के बीच एक प्राकृतिक सीमा बनाती है। इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी करीबा बांध जो है वो जाम जाम्बेजी नदी पर स्थित है। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है, और इसमें हम देख लेंगे एक तरफ जो है कि पोत निर्माण केंद्र दिया हुआ है और दूसरी तरफ इससे संबंधित राज्यों को लिखा लिखा गया है और इसमें बताना है कि इनमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। तो इसमें हम देख लेंगे ऑप्शन जो इसमें आ, सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी इसमें से जो कैमडेन है वो फ्लोरिडा में नहीं स्थित है। पहला हम इसमें देखेंगे ह्यूस्टन, बी है इसमें स्पैरोज पॉइंट और सी है न्यू ऑरलियंस। एक एक करके इसको हम यहाँ समझ लेते हैं। आ, देखेंगे यहाँ पे देखेंगे ह्यूस्टन संयुक्त राज्य अमेरिका के टेक्सास प्रांत में है। और दूसरा हम देखें स्पैरोज पॉइंट को तो ये मरीलैंड में है और वहीं हम न्यू ऑरलियंस देखें तो ये जो है कि लुइजियाना प्रांत में स्थित है, जबकि कैमडेन जो है वो न्यू जर्सी में स्थित अवस्थित है, न कि फ्लोरिडा में। तो अगर हम इन इन तीनों को देखें तो ये तीनों जो है संबंध सही सुमेलित है और कैमडेन देखें तो ये फ्लोरिडा में स्थित ना हो करके यह जो है आ, जो है कि न्यू जर्सी में अवस्थित है। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखेंगे कैमडेन संयुक्त राज्य अमेरिका के न्यू जर्सी में राज्य में स्थित एक काउंटी है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि जनसंख्या वृद्धि के रूप को एक दीर्घ कालावधि में घटित क्रमिक परिवर्तन को कहते हैं और इसमें ए ऑप्शन जो है कि जनांकिकीय संक्रमण, बी है जनसंख्या विस्फोट, सी है जनांकिकीय गत्यात्मकता और डी है जनांकिकीय रूपांतरण। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि जनांकिकीय संक्रमण। देख लेंगे इसको, देखेंगे कि जनसंख्या वृद्धि के रूप को जो है एक दीर्घकालिक कालावधि में घटित क्रमिक परिवर्तन को जनांकिकीय संक्रमण कहा जाता है। इसमें जन्म दर तथा मृत्यु दर के माध्यम से जनसंख्या में परिवर्तन की व्याख्या की जाती है। इसके ये चार चरण हैं, देखेंगे प्रथम, द्वितीय, तृतीय और चतुर्थ। इनमें ये इसके चार चरण बताए गए हैं। इस प्रकार देख लेंगे, इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा कि जनसंख्या वृद्धि के स्वरूप को एक दीर्घ कालावधि यानी एक लंबे समय में घटित क्रमिक परिवर्तन को क्या कहते हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा, यानी जनांकिकीय संक्रमण। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि यूपी 2011 की जनगणना के अनुसार साक्षरता दर कितनी है? तो इसमें हम ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन ए है सत्तर दशमलव शून्य पाँच प्रतिशत, बी है अड़सठ दशमलव दो एक प्रतिशत, सी है सड़सठ दशमलव छः आठ प्रतिशत और डी है पैंसठ दशमलव चार एक प्रतिशत। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। यानी अगर हम 2011 की जनगणना के अनुसार यूपी में साक्षरता दर को देखें तो ये सड़सठ दशमलव छः आठ प्रतिशत की है। देखेंगे वर्ष 2011 की अंतिम जनगणना पर उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर जो है सड़सठ दशमलव सात है और जिसमें अगर हम पुरुषों और महिला की साक्षरता दर अगर क्रमशः देखें तो पुरुषों की जो साक्षरता दर है वो सतहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत और वहीं महिलाओं की जो साक्षरता दर है वो संतावन दशमलव दो प्रतिशत है। और इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है कि 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के संदर्भ में निम्नलिखित आंकड़ों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? देख ले लेते हैं। एक तरफ जो है कि लक्षण दिए हुए हैं और दूसरी तरफ इनका मान दिया हुआ है और ये बताना है कि इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है। तो सबसे पहले हम ए को देखेंगे कि देश की जनसंख्या में उत्तर प्रदेश की जनसंख्या का प्रतिशत अट्ठारह दशमलव पाँच है और इसमें बी है प्रति वर्ग किलोमीटर घनत्व आठ सौ उनतीस है। सी है उत्तर प्रदेश की 2001-2011 दशाब्द में जनसंख्या में जो है कि बीस दशमलव दो तीन प्रतिशत की वृद्धि हुई है। और वहीं अगर हम डी देखेंगे तो महिला साक्षरता जो यहाँ है संतावन दशमलव एक आठ प्रतिशत की है। तो इसमें हम देख लेंगे इसमें जो है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखेंगे कि देश की जनसंख्या में उत्तर प्रदेश की जनसंख्या का जो प्रतिशत है वो अट्ठारह दशमलव पाँच प्रतिशत नहीं है। इस प्रकार हम यहाँ इसको देख सकते हैं। देख लेंगे कि देश की जनसंख्या में उत्तर प्रदेश की जनसंख्या का प्रतिशत अठारह दशमलव पाँच प्रतिशत नहीं है। और देखेंगे इसकी कुल जनसंख्या का जो प्रतिशत है ये सोलह दशमलव पाँच एक प्रतिशत है। जबकि उत्तर प्रदेश का अगर हम जनघनत्व देख लेंगे ऐसे देख लेते हैं कि उत्तर प्रदेश का जो जनघनत्व जनघनत्व है वो आठ सौ उनतीस है, तो ये बी जो है कि ये बिल्कुल सही है। देखेंगे दशकीय वृद्धि 2001 से 2011 में तो बीस दशमलव दो तीन प्रतिशत है, तो ये भी जो है कि बिल्कुल सही है। और देख लेंगे महिला साक्षरता संतावन दशमलव एक आठ है, तो ये भी बिल्कुल सही सुमेलित है। केवल इसमें जो सुमेलित नहीं है तो इसका ऑप्शन नंबर जो ए है वो सही उत्तर हो जाएगा कि देश की जनसंख्या में उत्तर प्रदेश की जनसंख्या का जो प्रतिशत है वो अट्ठारह दशमलव पाँच प्रतिशत ना होकर के सोलह दशमलव इक्यावन प्रतिशत है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य की जनसंख्या सर्वाधिक है, और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन ए है महाराष्ट्र, ऑप्शन बी है बिहार, सी है गुजरात और डी है उत्तर प्रदेश। देख लेंगे ऑप्शन इसमें जो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि उत्तर प्रदेश। इसको हम क्रमशः देख लेते हैं कि सर्वाधिक जनसंख्या, तो इसमें हम अगर क्रमशः देखें तो इनको देख लेंगे। सबसे पहले है उत्तर प्रदेश, दूसरे स्थान पर देख लेंगे महाराष्ट्र, तीसरे स्थान पे हो जाएगा बिहार और चौथे स्थान पे गुजरात। तो ये इसको हम क्रमशः जो है कि जो है कि राज्यों की जनसंख्या को रख सकते हैं। यहाँ देख लेंगे प्रश्न में उल्लिखित राज्यों की जनगणना वर्ष 2011 के आंकड़ों के अनुसार निम्नवत है। तो यह उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार और गुजरात। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसमें कथन दिया हुआ है कि भारत की जनगणना हर दस वर्ष पर की जाती है और इसका कारण आर दिया गया है कि दस वर्ष की अवधि के दौरान भारत की जनसंख्या अधिकांशतः अपरिवर्तित रही है। नीचे दिए गए कूट का सही उत्तर चुनिए और इसमें ए जो है कि ए तथा आर दोनों सही हैं तथा आर ए की सही व्याख्या है। बी है ए तथा आर दोनों सही हैं किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सी है ए सही है किंतु आर गलत है और डी है ए गलत है किंतु आर सही है। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि इसमें जो है कि ए सही है किंतु आर गलत है। इसको यहाँ देख लेंगे। देखेंगे भारत की जनगणना प्रत्येक दस वर्ष पर की जाती है और 10 वर्ष की अवधि के दौरान भारत की जनसंख्या के आंकड़ों में लगातार उल्लेखनीय परिवर्तन होते रहते हैं। इस प्रकार जो है कि प्रश्न का कथन सत्य है जबकि कारण असत्य है। देख लेंगे यहाँ कारण को। यहाँ कारण दिया हुआ है कि 10 वर्ष की अवधि के दौरान भारत की जनसंख्या अधिकांशतः अपरिवर्तित रही है, तो इसलिए ये सही नहीं है क्योंकि जनसंख्या के आंकड़ों में लगातार जो है कि परिवर्तन देखे गए हैं। अब इसमें हम देख लेंगे कि भारत की पहली जो जनगणना हुई थी तो भारत की पहली जनगणना 1872 में लॉर्ड मेयो के शासनकाल में हुई थी। लेकिन अगर हम नियमित जनगणना को देखें तो ये 1881 ईस्वी में प्रारंभ हुई थी लॉर्ड रिपन के काल में।
तो इस प्रकार हम देख लेंगे कि वर्ष 1921 के महाविभाजक वर्ष को अगर हम छोड़ दें तो हमेशा जनसंख्या वृद्धि ही हुई है। अतः कारण आर जो है वो असत्य है और एक कथन जो है वो सत्य है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से किसमें जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन बी है बिहार, ऑप्शन सी है पश्चिम बंगाल और ऑप्शन डी है केरल। इसमें कह रहा है कि 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किसमें जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? तो इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि उत्तर प्रदेश। देख लेते हैं जनसंख्या घनत्व क्या है। तो देखेंगे कि प्रति इकाई क्षेत्र पर निवास करने वाली व्यक्तियों की संख्या को जो है कि जनसंख्या घनत्व कहते हैं। यानी हम इसको समझ सकते हैं जैसे किसी क्षेत्र में कुल आबादी और कुल क्षेत्रफल के अनुपात की जनसंख्या को जो है कि जनसंख्या घनत्व कहते हैं। यहाँ हम देख लेंगे तो यहाँ जो है कि सबसे कम जो जनसंख्या घनत्व है वो उत्तर प्रदेश का है। यहाँ इसको हम देख लेंगे कि प्रश्न में उल्लेखित राज्यों का जनघनत्व वर्ष 2011 की जनगणना के आंकड़ों के अनुसार निम्नवत है। सबसे अधिक जो जनसंख्या घनत्व हम देखेंगे बिहार में देखेंगे 1106, उसके बाद पश्चिम बंगाल में 1028, केरल में 860 और उत्तर प्रदेश में सबसे कम है आठ सौ उनतीस प्रति वर्ग किलोमीटर। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि 2011 की भारत की जनगणना के लिए निम्नलिखित में से कौन सा आदर्श वाक्य उपयोग किया गया है? तो इसमें हम देखेंगे ऑप्शन, तो ऑप्शन ए है our future our country, B है our country our census, C है people of India our census और डी है our census our future. और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि our census our future. देखेंगे 2011 की जब भारत की जनगणना हुई थी उसमें जो है कि आदर्श वाक्य का जो प्रयोग किया गया था वो था our census our future. यहाँ देख लेंगे वर्ष 2011 की जनगणना भारत की जो है कि पंद्रहवीं जनगणना है, जबकि स्वतंत्र भारत की देखें तो ये सातवीं जनगणना है। Our census our future यानी हमारी जनगणना हमारा भविष्य के आदर्श वाक्य के साथ प्रारंभ इस जनगणना की जो कालावधि थी वो 9 फरवरी 2011 से 28 फरवरी 2011 तक की थी। इस जनगणना के अंतिम आंकड़े जो दिए गए थे वो 31 मार्च 2011 को दिए गए थे, जबकि अंतिम आंकड़े जो है कि जारी जब किए गए थे वो 30 अप्रैल 2013 को जारी किए गए थे। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित राज्यों को 2011 जनगणना के अनुसार उनके नगरीकरण के अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए तथा राज्यों को नीचे दिए गए कूटों से सही उत्तर चुनिए। अब इसमें देख लेते हैं, इसमें पहला है केरल, फिर है मिजोरम, तीसरा है गोवा और चौथा है तमिलनाडु। देखेंगे इन राज्यों को उनके नगरीकरण के जो है कि अवरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन देख लेंगे, इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखेंगे ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि सबसे पहले नगरीकरण में जो है कि गोवा है, उसके बाद दूसरे स्थान पे हम देख लेंगे तो दूसरे स्थान पे जो है मिज़ोरम है। उसी प्रकार हम तीसरे स्थान पे देख लें तो तीसरे स्थान पे तमिलनाडु का स्थान है और चौथे स्थान पे जो है वो केरल को रखा गया है। तो इस प्रकार ये जो है कि नगरीकरण के अवरोही क्रम में व्यवस्थित है। यहाँ देख लेते हैं कि प्रश्न में उल्लिखित राज्यों के नगरीकरण का अवरोही क्रम इस प्रकार है। देखेंगे गोवा में बासठ दशमलव दो प्रतिशत, मिजोरम में देख लेंगे बावन दशमलव एक प्रतिशत, तमिलनाडु में देखेंगे अड़तालीस दशमलव चार प्रतिशत और केरल में वहीं देख लेंगे सैंतालीस दशमलव सात प्रतिशत जो है कि नगरीकरण है। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसमें जो कथन दिया हुआ है, कथन ए, भारत में सन 2001 के पश्चात शहरीकरण में तीव्र वृद्धि हुई है और इसका कारण आर दिया हुआ है कि भारत में मोबाइल संप्रेषण के क्षेत्र में क्रांति हो रही है। इसमें कह रहा है कि नीचे दिए गए कूट का सही उत्तर चुनिए और इसमें जो है कि पहला है ए, ए तथा आर दोनों सही हैं, आर ए की सही व्याख्या है। बी है ए तथा आर दोनों सही हैं किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सी है ए सही है किंतु आर गलत है और डी है ए गलत है किंतु आर सही है। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी ए और आर दोनों सही हैं किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है। इसको हम देख लेंगे तो देखेंगे कि भारत में वर्ष 2001 के पश्चात शहरीकरण में तीव्र वृद्धि हुई है। भारत में मोबाइल संप्रेषण के क्षेत्र में क्रांति हो रही है। तो प्रश्न में उल्लिखित कथन और कारण दोनों सत्य हैं, किंतु जो कथन है वो कारण का कोई संबंध इन, आ, किसी प्रकार से भी कथन जो है वो कारण से संबंधित नहीं है। देखेंगे वर्तमान में भारत में नगरीकरण, तो देखेंगे वर्तमान में भारत में नगरीकरण का प्रतिशत जो है वो लगभग इकतीस प्रतिशत का है। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी ए तथा आर दोनों सही हैं किंतु आर ए का सही व्याख्या नहीं है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में 2011 की जनगणना के अनुसार 10 लाख ही प्लस के नगरीय समूह नहीं हैं। और इसमें देखेंगे प्रश्न कह रहा है कि 2011 के अनुसार जो है जो नीचे राज्य दिए हुए हैं उसमें से कौन सा राज्य 10 लाख प्लस के नगरीय समूह में नहीं आता है। और इसमें हम ऑप्शन देख लेंगे। ऑप्शन ए है हरियाणा, ऑप्शन बी है जम्मू कश्मीर, ऑप्शन सी है उड़ीसा और ऑप्शन डी है झारखंड। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि उड़ीसा। देखेंगे कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में 10 लाख या उससे अधिक जनसंख्या वाले नगरों की संख्या जो है वो कुल तिरपन है, जिसमें सर्वाधिक सात जो है 10 लाख ही नगर उत्तर प्रदेश और केरल में हैं। उड़ीसा में भी, उड़ीसा में देखें तो एक भी 10 लाख ही नगर नहीं है। वहीं हरियाणा व जम्मू एवं कश्मीर में एक एक तथा झारखंड में तीन दस लाख ही नगर हैं। तो इस प्रकार देख लेंगे, इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि 10 लाख प्लस के नगरों के समूह में उड़ीसा शामिल नहीं है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या निम्नलिखित नगरीय युग्मों में से किसमें दर्शित हुई है? तो देख लेंगे, इसमें ए है कोलकाता एवं दिल्ली, बी है दिल्ली एवं बेंगलुरु, सी है मुंबई एवं कोलकाता और डी है मुंबई एवं दिल्ली। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी मुंबई एवं दिल्ली। देखें अगर 2011 की जनगणना के अनुसार तो सर्वाधिक जनसंख्या जो है वो मुंबई एवं दिल्ली में दर्ज की गई है। इसको देखेंगे कि भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या मुंबई एवं दिल्ली नगरीय युग्म में दर्शित हुई है। उल्लेखनीय है कि भारत के चार महानगरों की जनसंख्या का अवरोही क्रम इस प्रकार है। तो देखेंगे घटते क्रम में भारत के चार महानगरों की जनसंख्या का क्रम दिया हुआ है। सबसे पहले स्थान पे है मुंबई, उसके बाद दिल्ली, फिर कोलकाता और चौथे स्थान पे है बेंगलुरु। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या विश्व की जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? और इसमें हम ऑप्शन को देख लेंगे तो ऑप्शन ए है सत्रह दशमलव तीन एक प्रतिशत, ऑप्शन बी है अट्ठारह दशमलव पाँच शून्य प्रतिशत, ऑप्शन सी है अठारह दशमलव नौ शून्य प्रतिशत और डी है उन्नीस दशमलव शून्य पाँच प्रतिशत। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए का सही उत्तर हो जाएगा, यानी सत्रह दशमलव तीन एक प्रतिशत। देखेंगे कि विश्व के कुल भूभाग का मात्र दो दशमलव चार प्रतिशत ही भूभाग भारत के पास है, जबकि अगर हम जनसंख्या को देखें तो 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जो जनसंख्या है विश्व की जनसंख्या के सत्रह दशमलव तीन एक प्रतिशत है। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय संविधान के अंतर्गत आपातकाल की उद्घोषणा का आधार नहीं हो सकता है? ऑप्शन इसमें देखेंगे, ऑप्शन ए है युद्ध, ऑप्शन बी है बाह्य आक्रमण, ऑप्शन सी है सशस्त्र विद्रोह और ऑप्शन डी है आंतरिक अशांति।
आ, देखेंगे प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा जो है आपात की उद्घोषणा का आधार नहीं हो सकता है, तो इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आंतरिक अशांति इसका सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ इसको हम देख लेंगे, देखेंगे कि भाग भारतीय संविधान के भाग 18 के अंतर्गत जो है अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत यदि राष्ट्रपति को यह समाधान हो जाता है कि भारत या उसके किसी राज्य क्षेत्र के किसी भाग में युद्ध, बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह के कारण गंभीर आपात की स्थिति विद्यमान है तो वह आपातकाल की उद्घोषणा कर सकता है। लेकिन अगर हम चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 को देखें तो उसके द्वारा जो है आंतरिक अशांति शब्द था, तो आंतरिक अशांति शब्द को हटाकर और उस वहाँ उसके स्थान पे जो है कि सशस्त्र विद्रोह को रखा गया है। तो इस प्रकार हम इसमें देख लेंगे, इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखेंगे कि चौवालीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत आंतरिक अशांति को हटा दिया गया है और उसके स्थान पे जो है कि सशस्त्र विद्रोह शब्द का प्रयोग किया गया है। अगला देख लेते हैं, इसमें एक और चीज़ देख लेंगे, आपातकाल को देख लेंगे। तो देखेंगे कि भारतीय संविधान में जो है तीन प्रकार के आपातकाल की व्यवस्था है और जिसके अंतर्गत जो है कि सशस्त्र विद्रोह, बाहरी बाहरी आक्रमण और वित्तीय संकट की स्थिति में जो है कि आपातकाल की घोषणा की जा सकती है। और उसी को हम देख लेंगे आर्टिकल तीन सौ बावन। तो आर्टिकल तीन सौ बावन जो है वो राष्ट्रीय आपात है, राष्ट्रीय आपात। फिर हम देखेंगे आर्टिकल तीन सौ छप्पन को, तो आर्टिकल तीन सौ छप्पन जो है ये राष्ट्रपति शासन से संबंधित है। और उसके बाद हम देख लेंगे तीन सौ साठ, आर्टिकल जो तीन सौ साठ है, अनुच्छेद तीन सौ साठ जो है वो वित्तीय आपातकाल से संबंधित है। तो इस प्रकार हम तीन देख लेंगे, तीन सौ बावन राष्ट्रीय आपातकाल, तीन सौ छप्पन जो है कि राष्ट्रपति शासन, और तीसरा हो जाएगा आर्टिकल 360, यह जो है कि वित्तीय आपातकाल से संबंधित है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे। ऑप्शन देखेंगे, पहला जो इसमें कथन देख लेंगे, कथन है कि संघ मंत्री परिषद पर, मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगी। और इसमें दूसरा है कि संघ के मंत्री प्रधानमंत्री के प्रसाद पर्यंत अपने पद धारण करेंगे। और देखेंगे इनमें से केवल एक सही है, एक और दो दोनों सही हैं, सी है ना तो ए ना दो सही है और डी है केवल दो सही है। और इसमें हम देख लेंगे, इसमें जो ऑप्शन सही हो, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि इसमें से केवल एक सही है। यहाँ इसको हम देख लेंगे, देखेंगे कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद पचहत्तर तीन में यह कहा गया है कि संघ मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगी, यानी कि इसका पहला कथन सही है। जबकि अनुच्छेद पचहत्तर दो के अनुसार संघ के मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करेंगे, न कि जो है कि प्रधानमंत्री के प्रसाद पर्यंत। तो इस प्रकार ये दूसरा कथन देख लेंगे, ये गलत हो जाएगा। इस तरह कथन एक सही है जबकि दो गलत है। देखेंगे अगर हम प्रधानमंत्री से संबंधित अनुच्छेद को, तो प्रधानमंत्री का जो उल्लेख किया गया है वो किस आर्टिकल में किया गया है, तो आर्टिकल 75 में किया गया है। उसी प्रकार हम देख लेंगे अगर राष्ट्रपति को, तो राष्ट्रपति से जो संबंधित अनुच्छेद है वो अनुच्छेद बावन में राष्ट्रपति का, राष्ट्रपति की चर्चा की गई है। तो आर्टिकल 75 जो है, आर्टिकल 75 जो है देख लेंगे वो जो है कि प्रधानमंत्री से रिलेटेड है और आर्टिकल बावन ये जो है कि राष्ट्रपति से संबंधित है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के अंत में दिए गए कूटों से सही उत्तर चुनिए। इसमें देख लेंगे कि सूची एक में जो है कि अनुसूचियां दी हुई हैं और सूची दो में आ, कौन सी अनुसूची के अंतर्गत जो है कि किसको रखा गया है ये बताना है। तो इसमें हम देख लेते हैं, ए है सातवीं अनुसूची, बी है आठवीं अनुसूची, सी है नौवीं अनुसूची और डी है दसवीं अनुसूची। और इसमें जो ऑप्शन को देख लेंगे तो इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा, और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखेंगे इसका ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही उत्तर हो जाएगा। देख लेते हैं सातवीं अनुसूची को, तो यह जो है कि विधायी शक्तियों के वितरण से संबंधित है। उसी प्रकार हम आठवीं अनुसूची को देख लेंगे तो आठवीं अनुसूची जो है इसमें जो है कि भाषाओं को रखा गया है। सी जो है कि नौवीं अनुसूची, इसमें देख लेंगे तो कुछ अधिनियमों का उसमें जो है कि विधि मान्यकरण किया गया है। और डी दसवीं अनुसूची है तो इसमें दल बदल परिवर्तन के आधार पर जो निर्भरता है उसको बताया गया है। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ इसको देख सकते हैं कि सातवीं अनुसूची जो है वो विधायी शक्तियों का वितरण, आठवीं अनुसूची में भाषाओं को रखा गया है, नौवीं अनुसूची जो है इसमें कुछ अधिनियमों का विधि मान्यकरण किया गया है और डी है दसवीं अनुसूची तो इसमें दल बदल विरोधी अधिनियम या फिर दल बदल परिवर्तन के आधार पर निर्भरता को बताया गया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान के अंतर्गत सही सुमेलित नहीं है।
और इसमें हम देख लेंगे तो इसमें जो है कि पंचायत भाग नौ से संबंधित है, नगरपालिका भाग नौ क से संबंधित है, सहकारी समितियाँ भाग नौ ख से संबंधित हैं और डी है अधिकरण, ये जो है कि भाग दस से संबंधित हैं। तो इसमें प्रश्न कह रहा है कि संविधान के अंतर्गत सही सुमेलित नहीं है, तो इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी जो अधिकरण है वो भाग दस से संबंधित नहीं है। यहाँ हम देख लेंगे कि भारतीय संविधान के भाग दस का संबंध अधिकरण से ना होकर के अनुसूचित क्षेत्रों से संबंधित है, जबकि अन्य जो विकल्प हैं वो सही सुमेलित हैं। अन्य विकल्पों को हम यहाँ देख लेते हैं। देखेंगे इसमें जो है कि सबसे पहले पंचायत दिया हुआ है, तो यहाँ देख लेंगे कि तिहत्तरवें एवं चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा जो है कि क्रमशः भारतीय संविधान में भाग नौ के माध्यम से पंचायती राज व्यवस्था और भाग नौ क के माध्यम से जो है कि इसमें नगरपालिका से संबंधित प्रावधान किया गया है। और वहीं हम देख लेंगे कि संतानवें संविधान संशोधन अधिनियम 2011 द्वारा भाग नौ ख जोड़कर जो है सहकारी समितियों के संबंध में प्रावधान किया गया है। उस प्रकार देखेंगे तो ये सी भी सही सुमेलित है। और अधिकरण को देख लेंगे तो भाग दस जो है वो अधिकरण से संबंधित नहीं है। देखेंगे कि अधिकरण को जो प्रावधान किया गया है वो भाग चौदह क में किया गया है। तो इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान के प्राधिकृत हिंदी पाठ को निम्नलिखित संविधान संशोधनों में से किसके द्वारा प्रकाशित करने के लिए अधिकृत किया गया? और इसमें हम ऑप्शन देखेंगे तो ऑप्शन ए है संतावनवां संशोधन उन्नीस सौ सतासी, ऑप्शन बी है अंठावनवां संशोधन उन्नीस सौ सतासी, ऑप्शन सी है उनसठवां संशोधन उन्नीस सौ अट्ठासी और डी है साठवां संशोधन उन्नीस सौ अट्ठासी। और इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि अंठावनवां संशोधन उन्नीस सौ सतासी। अब हम यहाँ इसको देख लेंगे। देखेंगे अंठानवे संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ सतासी द्वारा जो है संविधान के प्राधिकृत हिंदी पाठ को प्रकाशित करने के लिए अधिकृत किया गया है। और इस अधिनियम द्वारा संविधान के भाग 22 में संक्षिप्त नाम प्रारंभ के बाद हिंदी में प्राधिकृत पाठ को जोड़ा गया तथा अनुच्छेद तीन सौ संतानवे क को भी इसमें शामिल किया गया। तो इस प्रकार देख लेंगे इसका जो ऑप्शन आ, सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के अंत में दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। और सूची एक को देखेंगे, इसमें जो है कि कार्यक्रमों के नाम लिखे हुए हैं और सूची दो में जो है उनको प्रारंभ करने का वर्ष लिखा हुआ है और इनको जो है कि सही मिलान करना है। तो इस प्रकार हम इसमें सबसे पहले देख लेंगे कि इसमें कौन सा ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। तो इसमें जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसमें हम देख लेते हैं स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, तो इसका हो जाएगा, ये कब शुरू की गई थी? तो ये 1999 में शुरू की गई थी। तो इसमें जो है कि ए का तीन हो जाएगा। दूसरा हम देख लेंगे स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना, तो ये कब शुरू की गई थी? तो ये उन्नीस सौ संतानवे में शुरू की गई थी। सी हम देख लेंगे जवाहर रोजगार योजना को, तो जवाहर रोजगार योजना जो है उन्नीस सौ नवासी में जो है कि शुरू की गई थी। और डी देखेंगे राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन, ये कब शुरू किया गया था? तो ये 2005 में शुरू किया गया था। इस प्रकार इसका जो ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ हम देख लेते हैं, आ, देख लेंगे कि प्रश्न में उल्लेखित कार्यक्रम उनके प्रारंभ करने का वर्ष निम्नलिखित है। देखेंगे स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना जो कि 1999 में प्रारंभ की गई है। वहीं स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना ये उन्नीस सौ संतानवे में, जवाहर रोजगार योजना उन्नीस सौ नवासी में, और वहीं डी है राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन, तो ये 2005 में प्रारंभ किया गया है। देख लेंगे कि ro aro के लिए जो है कि बैच स्टार्ट है, लेकिन उसकी जो टेस्ट सीरीज़ है अभी स्टार्ट नहीं हुई है। जल्द ही जो, जो है कि ro aro की टेस्ट सीरीज़ भी स्टार्ट कर दी जाएगी। आज की क्लास में इतना ही, आगे के प्रश्न अगली क्लास में डिस्कस होंगे।